नमस्कार, मेरा नाम है धर्मेंद्र और आप देख रहे हैं आधा साहित्य आधा मीडिया। सीबीएसई इस बार दसवीं का एग्ज़ाम नहीं लेगा तो इस बार बच्चों का रिजल्ट कैसे तैयार होगा? इस बार सीबीएसई ने दसवीं का एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया है। इस बार स्टूडेंट का असेसमेंट सीबीएसई द्वारा बनाई नई पॉलिसी के ज़रिए होगा। आइए जानते हैं क्या है पॉलिसी। कोरोना की दूसरी लहर से पैदा हुई भयावह परिस्थितियों को देखते हुए CBSE board ने दसवीं के एग्ज़ाम कैंसिल करने और बारहवीं के एग्ज़ाम पोस्टपोन करने का फैसला लिया है। चौदह अप्रैल को इसकी घोषणा खुद देश के शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने अपने ट्विटर अकाउंट से की है। इसके बाद स्टूडेंट्स और उनके अभिभावकों ने राहत की सांस ली है। लेकिन एक सवाल सबके मन में बना रहा, आखिर दसवीं के स्टूडेंट का असेसमेंट कैसे किया जाएगा? इसे लेकर भी सीबीएसई ने एक मई को पॉलिसी जारी की। इसमें विस्तार से बताया गया है कि दसवीं के स्टूडेंट का असेसमेंट इस बार किस सिस्टम से किया जाएगा। आइए जानते हैं आपके मन में उठ रहे हर सवाल का जवाब। सीबीएसई का कहना है कि वह चार मापदंडों को आधार बनाकर किसी भी स्टूडेंट का असेसमेंट करना चाहती है। ये चार आधार हैं: विश्वसनीयता, निष्पक्षता, लचीलापन और वैधता। इन आधारों पर बोर्ड ने मार्क्स देने का यह तरीका चुना है। इंटरनल असेसमेंट के 20 नंबर, ये ज़्यादातर स्कूल ने पहले ही कर लिया है। यूनिट टेस्ट के 10 नंबर, पिछले यूनिट टेस्टों के मार्क्स। मिड टर्म एग्जाम के 30 नंबर, ये भी पहले लिए जा चुके हैं। प्री बोर्ड एग्जाम के 40 नंबर, मतलब बोर्ड की तैयारी के लिए पहले ही लिए गए एग्जाम के नंबर। इस हिसाब से हर सब्जेक्ट का 100 नंबर का एग्जाम होगा। इंटरनल असेसमेंट की सीबीएसई की अपनी पॉलिसी है। इसके जरिए ही स्कूल हर स्टूडेंट का इंटरनल असेसमेंट सीबीएसई की वेबसाइट पर अपलोड कर देते हैं। अगर मान लो किसी स्कूल में मिड टर्म या यूनिट टेस्ट का सिस्टम नहीं है या कोई स्टूडेंट पहले टेस्ट नहीं दे पाया तो क्या होगा? यहाँ पर हर स्कूल के रिजल्ट में कमेटी का रोल शुरू होता है। यह रिजल्ट कमेटी हर स्कूल में बनाई जाएगी। इसमें छः मेंबर होंगे, एक प्रिंसिपल और पांच टीचर। इसमें एक मैथ्स, सोशल साइंस और साइंस और दो लैंग्वेज के टीचर होंगे। हर मेंबर को पंद्रह सौ रुपये फिक्स मानदेय दिया जाएगा। अगर किसी बच्चे ने बीच में कोई टेस्ट या एग्ज़ाम नहीं दिया या स्कूल का सिस्टम कुछ अलग है तो यह कमेटी फैसला लेगी कि 80 नंबर का असेसमेंट कैसे दिया जाएगा। जो बच्चे किसी कारणवश मिड टर्म या मंथली टेस्ट नहीं दे पाए, उनका असेसमेंट स्कूल की रिजल्ट कमेटी करेगी। हर स्कूल की पढ़ाई और संसाधन अलग हैं। ऐसे में एक सिस्टम से असेसमेंट कैसे होगा? ऐसे तो बेकार स्कूल भी अपने बच्चों को भर भर के मार्क्स दे देंगे। का कहना है कि उसने इस बात का ध्यान रखा है। इससे वह इंटरनल मॉडरेशन के जरिए निपटेगी। हर स्कूल की पुरानी परफॉर्मेंस को ध्यान में रखा जाएगा। स्कूल के पिछले तीन सालों के दसवीं के एग्जाम के परफॉर्मेंस को ध्यान में रखा जाएगा। पिछले तीन सालों में स्कूल की जिस साल बेहतरीन परफॉर्मेंस रही होगी उसे बेस ईयर माना जाएगा। इसे ऐसे समझते हैं, मान लीजिए कि 2017 और 18 में किसी स्कूल के बच्चों का एवरेज मार्क्स प्रतिशत बहत्तर है और अगले साल अठा 2018 और 19 में यह प्रतिशत चौहत्तर प्रतिशत है। CBSE board बेस ईयर के तौर पर साल 2018 और 19 की परफॉर्मेंस का इस्तेमाल करेगा। ध्यान रखा जाएगा कि 2021 में सभी बच्चों को जो मार्क्स मिलेंगे उनका प्रतिशत इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसी तरह का सिस्टम हर सब्जेक्ट के लिए भी इस्तेमाल किया जाएगा। मतलब हर सब्जेक्ट में स्टूडेंट की परफॉर्मेंस का भी औसत निकाला जाएगा और देखा जाएगा कि 2021 के रिजल्ट में उससे परफॉर्मेंस उससे ऊपर ना चली जाए। इस तरह से जब स्कूल किसी स्टूडेंट को नंबर देंगे तो बोर्ड है ध्यान रखेगा कि स्कूल बड़ा चढ़ाकर मार्क्स ना दे पाएँ। इसके लिए पिछले तीन सालों की बोर्ड परफॉर्मेंस से मिलान किया जाएगा। इस तरह से एक भरोसेमंद और मनमानी से मुक्त सिस्टम बनाने की कोशिश की गई है। अगर कोई स्टूडेंट पास होने भर के मार्क्स ना पाया तो क्या होगा? पहले उसे ग्रेस मार्क्स देकर पास करने की कोशिश की जाएगी। अगर वह इससे भी पास नहीं हुआ तो उसे कंपार्टमेंट कैटेगरी में डाला जाएगा। कंपार्टमेंट एग्जाम स्कूल ऑनलाइन या ऑफलाइन तरीके से लेगा। इसमें वैकल्पिक जवाबों वाले सवाल होंगे और इसका पेपर CBSE board तैयार करेगा। जब तक कंपार्टमेंट एग्जाम नहीं होगा तब तक स्टूडेंट क्या करेगा? तब तक उसे ग्यारहवीं क्लास में एडमिशन दे दिया जाएगा। उसका फाइनल रिजल्ट आने पर आगे का फैसला लिया जाएगा। दसवीं के असेसमेंट से जुड़ी महत्वपूर्ण तारीखें जान लीजिए। पाँच मई तक स्कूल को रिजल्ट कमेटी बना लेनी है। पच्चीस मई तक सभी स्कूल अपने रिजल्ट फाइनल कर लेने हैं। पाँच जून तक सभी स्कूलों को रिजल्ट सीबीएसई में सबमिट कर देने हैं। बीस जून तक दसवीं का रिजल्ट आ जाएगा। हालांकि इस टाइट टाइमलाइन पर भी स्कूल सवाल उठा रहे हैं। उनका कहना है कि कोविड को बढ़ते केसेस की वजह से कई राज्य सख्त लॉकडाउन लगा चुके हैं या लगाने वाले हैं। ऐसे में स्कूल में कमेटियां कैसे मिलकर काम करेंगी? फिलहाल इस पर सीबीएसई की तरफ से कोई सफाई नहीं आई है। अगर आपके मन में सीबीएसई के दसवीं के एग्जाम को लेकर अब भी कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम उसका जवाब देंगे। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।